हेलो दोस्तों, Aeshu study gyaan में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे राजस्थान जिला दर्शन का कोटा जिला। तो आज हम कोटा जिला का फर्स्ट भाग करेंगे। तो उसमें पढ़ेंगे हम सामान्य परिचय, उपनाम, प्रमुख मेले और त्यौहार, अक्षांशीय स्थिति, देशांतरीय स्थिति और उद्योग। हम कोटा जिला को तीन या चार वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए करते हैं शुरू कोटा जिला दर्शन का फर्स्ट भाग। अब हम पढ़ेंगे राजस्थान जिला दर्शन का कोटा जिला दर्शन। राजस्थान के कानपुर के रूप में विख्यात कोटा जिले का नाम वहां के प्रारंभिक शासक कोटिया भील के नाम पर कोटा पड़ा था। कोटा जिला शुरू में बूंदी राज्य का भाग था। मुगल बादशाह शाहजहां ने 1631 ईस्वी में बूंदी रियासत से पृथक कर, पृथक का मतलब अलग होता है, कर बूंदी के शासक राव रतन सिंह के पुत्र माधो सिंह को इसका शासन सौंप दिया था। उसके बाद से ही कोटा रियासत एक स्वतंत्र रियासत बनी थी। अब आता है कोटा जिले का सामान्य परिचय। कोटा जिले के पश्चिम में चित्तौड़गढ़ जिला एवं बूंदी जिला, दक्षिण में झालावाड़ जिला, पूर्व में बारां जिला, उत्तर में सवाई माधोपुर जिला एवं टोंक जिला है। विंध्य पहाड़ियों की मुकुंदरा श्रेणी कोटा जिले में स्थित है। कोटा जिले में बारहमासी बहने वाली चंबल नदी बहती है। कोटा जिला कोटा संभाग के अंतर्गत आता है। कोटा संभाग के अंतर्गत जिले कोटा, बूंदी, बारां एवं झालावाड़, ये चार जिले कोटा संभाग में आते हैं। कोटा संभाग राजस्थान का सर्वाधिक नदियों वाला संभाग है। कोटा जिले का राजस्थान के एकीकरण के दूसरे चरण में राजस्थान में विलय हुआ तथा इसकी राजधानी भी कोटा रखी गई थी। अब हम पढ़ेंगे कोटा जिला के उपनाम या प्राचीन नाम, जो पहले के उसके नाम थे कोटा जिले के, उनके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। राजस्थान की औद्योगिक नगरी, राजस्थान का कानपुर, राजस्थान की शैक्षणिक नगरी, शिक्षा का तीर्थ स्थल, राजस्थान का नालंदा, उद्यानों का नगर, राजस्थान का सोया जिला, इंद्रप्रस्थ नगर, नंदगांव, इन उपनामों या प्राचीन नामों से कोटा जिला को बुलाते थे। अब हम पढ़ेंगे कोटा जिले की अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति। तो कोटा जिले की अक्षांशीय स्थिति तेईस डिग्री छप्पन मिनट उत्तरी अक्षांश से पच्चीस डिग्री इक्यावन मिनट उत्तरी अक्षांश तक। कोटा जिले की देशांतरीय स्थिति, तो इसकी स्थिति है पिचहत्तर डिग्री सैंतीस मिनट पूर्वी देशांतर से छिहत्तर डिग्री अड़तीस मिनट पूर्वी देशांतर तक।
अब हम पढ़ेंगे कोटा ज़िले के प्रमुख मेले और त्यौहार। कोटा ज़िले में कौन कौन से प्रमुख मेले हैं, उनके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। सबसे पहले आता है शिवरात्रि मेला। यह मेला चार चौमा जो कोटा में है, फाल्गुन सुदी तेरस को भरता है। अब आता है दशहरा मेला। यह मेला कोटा में आश्विन शुक्ला दशमी को भरता है। अब आता है तेजाजी मेला। यह मेला बूढ़ादीत जो कोटा में है, तेजा दशमी को लगता है। आता है महाशिवरात्रि मेला। यह मेला गेपरनाथ जो कोटा में है, फाल्गुन त्रयोदशी को लगता है। अब आता है नरसिंह देव। यह मेला चेचट जो कोटा में है, वैशाख सुदी तृतीया को भरता है। अब पढ़ेंगे हम कोटा जिला के उद्योग। कौन कौन से उद्योग हैं कोटा जिला में। सबसे पहले पढ़ेंगे हम कोटा सुपर थर्मल पावर संयंत्र के बारे में। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में कोटा जिला में की गई थी। यह राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा बिजली घर व सुपर थर्मल पावर प्लांट है। यह संयंत्र कोयले पर आधारित है। इसकी क्षमता 1240 मेगावाट है। कोटा थर्मल पावर संयंत्र का प्रारंभ उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में राजस्थान के प्रथम कोयला प्रज्वलित पावर प्लांट के रूप में की गई थी। दूसरा उद्योग है इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में इलेक्ट्रॉनिक्स यंत्रों के निर्माण हेतु की गई थी। इसका प्रधान कार्यालय जयपुर ज़िले में स्थित है। अब आता है कोटा का तीसरा उद्योग, वैगन फैक्ट्री। इस फैक्ट्री में बड़ी लाइन के रेल के डिब्बे बनाए जाते हैं। अब आता है कोटा का टेक्सटाइल उद्योग। इसकी स्थापना 1956 में की गई थी। यह स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद में राजस्थान की प्रथम सूती वस्त्र मिल है। अब आता है सेमकार ग्लास इंडस्ट्रीज़ कोटा। यह इंडस्ट्रीज़ कोटा ज़िले में स्थित है। यहाँ पर सैमसंग टीवी की फिक्चर ट्यूब का निर्माण किया जाता है। अब आता है कोटा ज़िले का Shri Ram chemicals and fertilizers limited उद्योग। कोटा के श्री राम नगर में स्थापित यह राजस्थान का सबसे बड़ा खाद का उत्पादक कारखाना है। अब आता है श्री राम सीमेंट का कारखाना। यह राजस्थान का सबसे कम उत्पादन क्षमता वाला कारखाना है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पिचासी में कोटा ज़िले के रामनगर में की गई थी। अब आता है कोटा ज़िले का चंबल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड उद्योग। कोटा ज़िले के गढ़ेपान गाँव में गैस पर आधारित यह निजी क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा खाद का कारखाना है। अब आता है मंगलम सीमेंट का कारखाना। इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में कोटा ज़िले के मोडक गाँव में बिरला ग्रुप द्वारा की गई थी। हो गए कोटा ज़िले के उद्योग। ये कोटा ज़िले की जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना।
अगर ये जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।